सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बता सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती हूँ अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुवत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कम्प्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने हेदू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो यह मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ हाँ, इंटरनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाव में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट के सुविधा मुबाइल फोन तर भी उप्लब्द है, क्या यह सत्य है? हाँ, रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अथवा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, कि आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन, कृपया बैट जाईए मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ बाकी आप लोग भी बैट जाईए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उपयोग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वः प्रसंसकरन के लिए किया जाता है अब हमं कंप्यूटर वो उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं प्रदर्शित कम्प्यूटर दो भागों में विभाजित होता है हार्डवेर और सौफ्टवेर कम्प्यूटर वह उससे जुड़े सभी उपकर्णों को हार्डवेर कहते हैं किसी कार्य को पूरा करने के लिए computer निर्देशों की जिन समूह या समूहों का पालन करता है उन्हें software कहते हैं आपका मतलब है कि screen पर दिखने वाले सभी icons software होते हैं हाँ रोहन, software computer में program होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे computer बनता है computer के तीन अंग होते हैं पहला input device, दूसरा processing device, तीसरा output device जैसे एक tractor को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशकता होती है ठीक उसी तरह computer में data भरने निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशकता होती है computer में data भरने निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित करने के लिए जिन उपकर्णों का प्रियोग किया जाता है उन्हें input device कहते हैं इन चित्रों को देखो ये कुछ input devices हैं जिनका प्रियोग computer में होता है ये input device निम्न है pen drive, mouse, keyboard, cd, microphone, keyboard और mouse प्राथमिक input devices हैं यह बिल्कुल typewriter के keyboard की तरह दिखता है हाँ इसमें कुछ अतरिक बटन आवश्य है सामाने keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रियोग किसले किया जाता है अंक बटनों की सहायता से calculator की भाती computer में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में पेज अप बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में होम बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में एंड बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनीय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलेट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है Backspace बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर, बाईं और मिटाता है यह चार बटन किस काम के लिए प्रयोक किये जाते हैं? यह चारो बटन दिशा निरदेशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो। यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं। ज्यादतर प्रोग्रामों में Escape बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। अब तक हमने कीबोर्ड के विभिन बटनों के बारे में सीखा। अब हम माउस के बारे में सीखते हैं। माउस एक दिखाने निर्देशन करने वाला यंत्र है जिसका प्रयोग कम्प्यूटर स्क्रीन पर दिखने वाले विशे आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है। आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है वैसे ही माउस चलाय जाने की दिखा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है। इस तीर को pointer कहते हैं, pointer की सहायता से computer को प्रक्रिया के लिए data वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं माउस पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं माउस के बाय बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना चा सकता है माउस के बाय बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया चा सकता है माउस के दाएं बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा गूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है फिर computer की memory या RAM में संरक्षित की जाती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं Monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है Monitor screen है जिसका प्रयोग आउटपुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है Monitor दो तरह के होते हैं Cathod Ray Tube और Flat Panel Display Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे Soft Copy कहते हैं और उसे च्छापकर निकालता है जिसे Hard Copy कहते हैं Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को Soft Copy कहते हैं तथा उसे के च्छापे हुए को Hard Copy कहते हैं Printer तीन तरह के होते हैं Inject Printer, Laser Printer और Dot Metrics Printer Speaker एक आउटपुट यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं Speaker के बिना हम गाने, अथवा आवाज, विश्यों आदी को सुन नहीं सकते Headphone कम्प्यूटर से आवाज आउटपुट देता है ये Speaker की तरह होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ति आउटपुट सुन सकता है Projector एक आउटपुट यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर प्रजेक्टर का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की Input, Processing व आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्यक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह Computer Data संचित करता है जिसे Computer Memory कहते हैं Computer की Memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य Memory और दुत्यक Memory मुख्य प्राथमिक Memory बहुत तेज है इसे RAM कहते हैं इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है Computer की गती RAM पर निर्भर करती है Data और निर्देश मुख्य Memory में संचित रहते हैं जहां से ये Process कर Result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह Memory होती है जहां सारे Program संचित किये जाते हैं Computer की गती RAM पर निर्भर होती है Cache Memory वह Memory है जो RAM का अंग होती है और Processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग Processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक Memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए दुइत्यक Memory का प्रयोग करते हैं चुकि Computer दुइत्यक Memory पर सुरक्षित डाटा को सीधे Process नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुइत्यक Memory की तरह कारे करती है Pen Drive, Hard Disk और DVD तो एक Computer डाटा को अबने Memory में कैसे सुरक्षित करता है? Computer सभी सूचनाएं केबल दो अंकों जीरो और एक में संचित करता है एक अकेली Binary डिजिट अर्थात एक अथवा एक जीरो को बिट कहते हैं आट बिट्स के ग्रुप को एक बाइट कहते हैं इस सार्णी को देखो इसमें बिट्स और बाइट्स के बीच कि संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और हार्डवेर को नियंतरित करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं सॉफ्ट्वेर कहलाते हैं सॉफ्ट्वेर प्रग्राम्स निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो कम्प्यूटर को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application Software और System Software Application Software वो प्रग्राम होते हैं जो उप्योग करता को Computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw Application Software के उदाहरन हैं जो Program Computer हार्डवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं Computer चलाने के लिए आपको एक Operating System की आवशिकता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं गिता ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी Computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि Computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको Computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह Monitor है यह Television की तरह है और इसकी स्क्रीन पर Output देखा जाता है यह System Box है इसमें Central Processing Unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही Computer का मुख्य दिमाग होता है यह Keyboard और Mouse है यह दोनो Input Device हैं जिसके द्वारा Computer में डाटा भरा जाता है Computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब System Box के बगल में Monitor रखिए System Box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाईसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिनें Port कहते हैं अब इस तरह से Monitor सिस्टम से जोड़ा जाता है System Box Video Port को VGA Port कहते हैं इससे Monitor को जोडने वाले तार को VGA Cable कहते हैं VGA Cable के एक सिरे को सिस्टम के VGA Port से तथा दूसरे को Monitor से जोड़ा जाता है Keyboard दो प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector अथवा USB Connector Keyboard को Connect करने के लिए उसके Connector को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है Mouse तीन प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector, USB Connector अथवा Serial Connector Mouse को Connect करने के लिए उसके Connector को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप प्रिंटर को जोड़ना चाहते हैं तो उसके कनेक्टर जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर पोर्ट अथवा USB पोर्ट को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ दें कम्प्यूटर दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को मॉनिटर के पोर्ट से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि कम्प्यूटर को कैसे जोड़ते हैं? बिल्कुल कम्प्यूटर चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले सिस्टम यूनिट वह मौनिटर दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें तब सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें वह मौनिटर का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें की मॉनिटर पर डिस्प्ले आने लगा है इसे बूट स्क्रीन कहते हैं धीरे धीरे सभी सॉफ्टवेर लोड हो जाएं तो कम्प्यूटर प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता, पहली बार न केवल कम्प्यूटर को देखा है बलकि उसे चालो करना भी सीखा है हाँ, कम्प्यूटर के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें मुबाइल फोन वो टैबलेट के बारे में भी बता देंगी बिलकुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि मुबाइल फोन वो टैबलेट कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीजों के बारे में सीखना चाता हूँ पहले हम mobile phone और tablet के विभिन अंगों, कारियों और उप्योगों के बारे में चानते हैं. जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंतर है जिस से आप call कर सकते हैं. Call प्राप्त कर सकते हैं वो message लिख कर भेज सकते हैं. वह प्राप्त कर सकते हैं। आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह के विशिशताएं होती हैं। जैसा की इंटरनेट, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली। यह फोन स्मार्ट फोन कहलाते हैं। कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं। इन्हें डूल सिम फोन कहते हैं। फोन के विभिन अंगों को देखें। गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं। बिलकुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें। पहला, फोन को स्विच कर दें और पीछे का कवर निकाल दें। उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें। तब सिम खांचे में सिम डाल दें। अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें। और फोन को चालू करें। तब चार्जर को फोन में लगाएं। कुछ समय बाद जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें। मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनॉक कैसे किया जाता है। हमें बटनों को लॉक क्यों करना चाहिए? अब ये लॉक कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का अनॉक बटन दबाईए और तब स्टार बटन दबाईए। में पास ये नया मोबाइल है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेशताएं कैसे देखें। आप अपने मोबाइल के विशेशताएं देखने के लिए पहले मीनू आइकन चुएं या मीनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं। पुनहा आरंब में जाने के लिए होम आइकन को चुएं या बटन को दबाएं। बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन, रिंग टोन, घंटी बदलने के लिए नेमन प्रक्रिया अपनाएं। बेसिक फोन के लिए पहले मिनू चुने, फिर सेटिंग, तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं। तब ग्यालरी खोलने के लिए खिसक कर ग्यालरी पर जाएं। जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी। अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चैन कर सकते हैं। टाच स्क्रीन फोन, रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया। पहला होम आइकन को चुएं, फिर मिनू आइकन को चुएं। फिर परसनलाइजेशन सेटिंग आइकन को चुएं, फिर सेटिंग आइकन को चुएं। फिर प्रोफाइल सेटिंग आइकन को चुएं। तब रिंग टोन या नोटिफिकेशन रिंग टोन आइकन को चुएं। तब रिंग टोन की सुची में खिसा कर अपनी इच्छा अनु आप स्विम कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर अलाम घड़ी उसके पश्चात अलाम का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं यदि आप अलाम को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर समपन चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं तब घड़ी को चुएं तब अलाम को चुएं अलाम का समय सेट करके सेव चुने दीदी क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक कॉंपेक्ट डिवाइस है जो एक स्मार्टफोन अत्वा एक लाप्टॉप अत्वा कम्प्यूटर की तरह है आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और फीचर के सरल उप्योग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उप्योग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं यहाँ पर कुछ हैं बुकलेट टाबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है, और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है. इनके अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करते हैं, इनके अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करें। इनके अंदर करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउ बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उप्योग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए, जब त इसी पावर में लगा दें। डिवाइस अपने आप चार्ज होने लगती है। डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए। डिवाइस में उर्जा सन्रक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है। स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें। जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें। पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें। तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा। तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें। एक टाबलेट की होम स्क्रीन अप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है। आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्ट कर्ट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं। अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वा बाएं खिसकाएं। तो तुमने सीखा कि कैसे लैपटॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं। अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं।